अगर आप फेस्बुक यूजर हैं तो साबदान हो जाईए क्योंकि आपके फेस्बुक पर कोई और भी नजर रख रहा है चाहे आपका कोई परसनल चैट हो या कोई फेस्बुक पोश्ट आपके हर एक्टिविटी पर नजर रखी जा रही है हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिटिस की कमपनी केमब्रिच एनालीटिका के उपर आरोप लगा है कि अमेरिकन राश्टपती डॉनाल्ट टरम को जिताने के लिए इस कमपनी ने अमेरिका के 5 करोड यूजर्स के डाटा की चोरी की इसलिए इस बीडियो को अंत तक देखें क्योंकि इस बीडियो में हम आपको यह बताइए कि आपके डाटा की चोरी कैसे होती है और आप अपने डाटा को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं कैसे होती है फेस्बुक डाटा की चोरी connect with facebook के अनुसार 50,000 से ज़्यादा website facebook के जरिये login का option देते हैं इसके अलावा कई apps पर भी आप facebook के थुरू login कर सकते हैं और जैसे ही आप इन apps पर facebook के थुरू login करते हैं बैसे ही automatically facebook आपकी जानकारी इन apps और website से साजा कर देता है साथ ही यदि आप किसी blog या internet से जुड़ी किसी और सेवा का इस्तमाल करते हैं तो इसके जरिये भी facebook आपका data collect कर लेता है आज कल online game खेलने का क्रेज कुछ जादा ही भड़ गया है जिसके अनुसार facebook के थुरू आप किसी भी website पर game या Q खेलते हैं और जाने अनजाने आप भी किसी third party को अपने profile को share करने के लिए invite करते हैं चलिए अब हम आपको यह बताते हैं कि आप अपने facebook के data को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं अपने facebook के journal setting में जाकर नाम, date of worth, family member आप online है या नहीं ऐसी जानकारियों को private रखिए ताकि जो लोग आपके friend list में नहीं हो वो आपके account को ना देख पाएं Facebook के setting में जाकर apps पर click करें इसके बाद apps, website, plugins पर जाकर edit पर click करें जिसके बाद आपको disable platform का option मिलेगा जिस पर click करने के बाद आपका सारा data उन apps से हट जाएगा जिस पर आपने facebook से login किया था किसी भी website और apps पर facebook से login ना करें किसी game, queues या आकरसित करने वाले page को like ना करें समय समय पर अपने facebook password को बदलते रहिए जिदि आपको है वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like और share कीजिए और हमारे चैनल को सब्क्राइब करते